हलो स्टूरेंट्स, विल्कम इन दिस वीडियो, आज येस वीडियो मा हमें डिस्कास कर सूं अर्थमेटिक को जेमेट्रिक सेरीज को सम अप्टो एन टम्स का सरी क्यालकुलेर करने हैं, अब यहोटा कॉईशन से याने रो अर्थमेटिक को जेमेट्रिक सेरीज हो, किनके अर्थमेटिक सेरीज को कर्रेस्पंदिंग टम्स हरेक टम्स मा मिले अज मल्टिपल पाई राचां, यह 2, 6, 10, 14 आर एन, अपी, तेस्ते गरी, 1 by 5 होयो, 2 into 1 by 5, 6 into 1 by 5 square, 10 into 1 by 5 cube, 14 into 1 by 5 to the power 4 आनी, 2, 6, 10, 14, अपी भायो, 1 by 5, 1 by 5 square, 1 by 5 cube, 1 by 5 to the power 4, जीपी भायो तेस्तो केस मा हमिले सम, क्याल्कुलेट गरना को लागे, यहोटा, प्रोसेस को थुरू अगारी बढ़नों परने मुँचा, नाव, हैव लोक, सबी बंदा पहले हमिले यह लेट, अबर यह लेट, सम अपटो अन तम्स बी, 2 by 5, plus 6 by 5 square, plus 10 by 5 cube, plus 14 by 5 to the power 4, and so on, अपटो अन तम्स लेखना सब्साँ, यह अब जुन कर्रेस्पोंडिंग एपी रजी पी दिये कोंचा तेसको एन टर्म्स हमिले निकालना परने होंचा तो एसको लागे हमिले के लेखना सक्षों nth term of 2,6,10 equal to a plus n minus 1 into d the common difference is 4 which gives us 4n minus 2 4n minus 2 के भायो d एको ap को general term होयो टिस्ते गरी nth term of 1 by 5,1 by 5 square,1 by 5 cube and so on कि भाय दियो a बने को यो हो आर बन्नुक मतलब फेरी 1 by 5 नहीं हो to the power n minus 1 which gives us finally 1 by 5 to the power n minus 1 into 5 is equal to 5 to the power n हमिले डाइरेक पन्यों लेखना सक्षों किने की 1 by 5 को पर 1,1 by 5 square,1 by 5 cube it gives us the general term is equal to 1 by 5 to the power n therefore हमिले लेखना सक्षों nth term of given series कती भायो 4n minus 2 by 5 to the power n so the sum up to n terms 2 by 5, 6 by 5 square, 10 by 5 cube, 14 by 5 to the power 4 and अब यहां निरा हमिले last term रा second last term लेखना परने होंचा the second term, second यानिरा हमिले last term रा second last term लेखना परने होंचा the second last term कासे refine करने है हमिले कुने पने दुए अटा terms को 20 को relation है रहना सक्षों यह 14 बंदा 4 ले कम सा 10 so यहां निरा हमिले minus 4 जबा गर्षों 4n minus 6 by denominator मा पावर 1 ले कम सा so 5 to the power n minus 1 plus the last term 4n minus 2 by 5 to the power n एसे रे सभी बंदा परेले हमिले last term रा second last term निकालो परने होंचा यो equation 1 बंदा यहां निरा basically हमले यहां निरा ध्यांदीनू परने होंचा second last term निकालना को लागी हमिले के गरनू परने होंचा कुने दुए अटा terms को 20 को relation हैरना सक्षों 14 and 10 this 10 is 4 less than 14 so second last term will be 4 less than 4n minus 2 that will be 4n minus 2 minus 4 which gives us 4n minus 6 similarly the power is 1 less in the denominator when we compare two terms 5 to the power 4 5 cube 3 means 4 minus 1 तेसकारन यहां पावर सा n तेसको पावर होंचा n minus 1 अब क्ये गरनू छा अब एस पचे हमिले दुएटैस साइटस मा जुन जीपी हो तेसको कमन रेशियो ले मल्टिप्लाय गरनू छा यदि हमिले कमन रेशियो ले दुएटैस साइटस मा मल्टिप्लाय गरनू वरने क्या होंचा यह 2 by 5 into 1 by 5 will give 2 by 5 square ता हमिले यहा नीरा लेखदा खेरे मेनली के द्यान देनू छा सिंप्लिफिकेशन को लागे सिमिलर डीनोमिनेटर संगे रहास तेसकारन 2 by 5 लाए 1 by 5 ले मल्टिप्लाय गरनू छा रा सेकेंड टॉम को तला लेखनू छा सो वी गेट 2 by 5 square डीनोमिनेटर मेंच्ट अगेन अब 1 by 5 ले असला मल्टिप्लाय गर्छा यह उंचा 6 by 5 cube अगेन डीनोमिनेटर मेंच्ट यह सिंप्लिफिकेशन इजी को लागे हमिले असलो गरनू छा 10 by 5 cube विच गिप्स एस 10 by 5 to the power 4 वेन इट इस मल्टिप्लाय बाइ 1 by 5 and so on एसे गरी अब हमिले जब सेकेंड लास्ट टम मा मल्टिप्लाय गर्छा यह लास्ट को तौला जान चा अनि यह हुंचा 4n-6 by 5 to the power n अनि जब लास्ट ले मल्टिप्लाय गर्छा यहा निरो यह उटा टम क्रियेट हुंचा अनि यहा मिले लेक्षा हूं 4n-2 by 5 to the power n plus 1 यह कसरी भायो किरने कि एसलाय आमिले 1 by 5 ले मल्टिप्लाय गर्छा हूं ओके इस इस देप अफ देस सॉलूशन अब हमिले यदी सब्ट्राक्ट करसा हूं सब्ट्राक्टिंग एक्वेशन 2 from 1 अब यहा निरा मिले कती पाऊसा हूं 4 by 5 square similarly 4 by 5 cube similarly 4 by 5 to the power 4 and so on अब यहा निरा 4 and minus 2 minus 4 and minus 6 will give us 4 by 5 to the power n सेम बेश एसको सिंप्लिफिकेशन सब्वे यो डटडट को भित्रबायो लास्ट मा आमिसांगा बांकी बाचे माइनस और 4 and minus 2 to the power 5 by लास्ट मा बांकी बाचे 4 and minus 2 by 5 to the power n plus 1 ऐसला हम लिखना सक्चूंँ शब्ट्रक्टिंग 2 from 1 अब एस बाचे हमिले सलाई जबा सिंप्लिफाइ गर्शों तो यहां उंचा 5 minus 1 4 by 5 sn is equal to 2 by 5 आपना ठामा एस बाटा हमिले 4 by 5 कमन लिना सक्चूंँ 5 स्क्वाइर पनी कमन लिना सक्वाइर पनी कमन लिना सक्वाइर होना था बागी के बाचे यहां निरा 1 plus 1 by 5 plus 1 by 5 square and so on यहां निरा कत्योंटा टम्स माके रहां चा यहां निरा 2 by 5 as it is राखे हो 4 by 5 square onwards को टम्स यहां सम्मा बाटा हमिले क्या गरी राचे हों 4 by 5 square कमन लिना सम्मा रिमेनिंग यहां राखे हों अब इन हर को बीच मा यहां देखी लिए रह यहां सम्मा हाँ मनी नंबर्स आर देर हाँ मनी टम्स आर देर I mean to say इन हर को बीच को टम्स पाइंड करना को लागी हामिले काउंट कहां देखी गरी राचे हों 2 देखी अनि n सम्मा अब एस पाची अब टू एन माइनस वन टम्स पाची यहां लास्ट मां बाह की छाओ माइनस 4N माइनस 2 बाइ 5 तो दी पावर N प्लस 1 ओके वाल लुक अब एस पाची यहां निरा मिले पाइको चाहं 4SN बाइ 5 इक्वाल टू बाइ 5 प्लस 4 बाइ 5 स्क्वाइर अनि यो बने को जीपी हो यो जीपी हो जीपी मा अमिले जीपी को फॉर्मुला अपलाए गरना सक्षों जीपी को फॉर्मुला अमिले के पड़े गोचाहं सम अप्टु एन टम्स A 1-R to the power N by 1-R so we can use this formula so using this formula we get ये भन्नुक मतलब 1 बाइ 1-R मतलब 1 by 5 to the power N यो N बनुक N minus 1 हो by 1 minus R and the last 4N minus 2 by 5 to the power N plus 1 clear? अब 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 इसला हमिले जस्ट सिंप्लिफाइ गरनुँचा plus 4 by 5 square N2 यो उंचा 5 minus 1 4 by 5 which gives us 5 by 4 here अनि यहा निरा बागी बाचे 1 minus 1 को पावर जे भाया पनि 1N आनि by 5 को पावर N minus 1 आनि यो लास्ट को as it is हमिले लेक्षों एक स्टीचा now 5 5 cancelled 4 4 cancelled what do we get? we get here 2 by 5 plus 4 4 cancelled यो टा 5 cancelled हो 1 by 5 into 1 1 by 5 minus 1 by 5 उए 5 5 multiply हम स्टीच 5 into 5 to the power n-1 and 4n-2 by 5 to the power n plus 1 as it is अब यहां निरा को important point अब आप सबची के आऊचा therefore Sn को ठाम आम आम ले के लेकना सक्षा अब आप सिंप्लिफाइ गरी सक्षा यह आम से 3 by 5 simple अब आम निरा 5 to the power just n लेकना सक्षा सेम बेस minus बाकी बाची हो 4n-2 by 5 to the power n plus 1 अब यह सबची लाइक कासले मुल्टिप्लाइ गर सा यह 4 by 5 जोल चा यहां निरा कती थी हो 4 Sn by 5 so 5 it will be into 5 by 4 clear just remove the bracket now 3 into 5 5 into 4 5 5 cancelled we get 3 by 4 okay now अब यहां निरा हमिले लेक दिन चाव 5 by 4 into 5 to the power n minus अब यहां multiply होंचे यह 5 ले हमिले तला राखना सक्षा यहां निरा 4n-2 by 5 to the power n होंचे अनि यहां निरा बाकी यह बाकी यह बचिया 4 into 5 to the power n यह लेखनुको उदेश्याव हमिले बेस लाख सेम बनाऊनुचे टेस्कारन यह 5 लाख टोला सारनुप मतला 5 to the power n-1 होंचे फेरी बेस मिले नो डिनोमिनेटर मिले नो टेस्कारन यहां निरा अब अब की गार दिनुचे यह 5 लाख इंटू डिनोमिनेटर मां इंटू 5 to the power minus 1 लेखनुचे सिंपल अब यह बायो 4 into 5 to the power n नाउ यहां इरा हमिले यहां समात पाईसर के स्टेप अब यह दी माइनस लाख कमन लीदिने हो बने यह दुटाबाट यह माइनस कमन लेपस यहां इरा प्लस आउसर यह ब्राकेट को बित्रबाट अब 3 by 4 as it is अनि मिनस 5 plus 4n minus 2 by 4 into 5 to the power n which gives us 3 by 4 minus 4n plus 3 by 4 into 5 to the power n which is the required sum of two n terms have a look